वेल, बहुत सारे लोगों के मन में डाउट आता है कि जब वो देखते हैं कि सेंसेक्स ऊपर जा रहा है, निफ्टी ऊपर जा रहा है, कभी नीचे जा रहा है, तो ये निफ्टी और सेंसेक्स को हम खरीद कैसे सकते हैं? जैसे कि हम रिलायंस का शेयर खरीद लेते हैं, टाटा मोटर्स का शेयर खरीद लेते हैं, बेच भी देते हैं, तो क्या ऐसे निफ्टी और सेंसेक्स को भी खरीदा बेचा जा सकता है? आज आपको पता लगेगा। सबसे पहले तो ये समझते हैं कि ये निफ्टी और सेंसेक्स होता क्या है और ये ETF जो लिखा है ये ETF का मतलब क्या है। इस एक ही वीडियो से आपको बहुत सारी इंफॉर्मेशन पता लगने वाली है, तो इस वीडियो को आप एंड तक देखना, बहुत इंफॉर्मेटिव रहेगी। और अगर आपको Stock Market में इन्वेस्टमेंट करनी है, वेल मैं आपको बता देता हूं कि Stock Market में इन्वेस्टमेंट करने के लिए आपको एक डीमेट अकाउंट चाहिए होता है। तो आप फ्री में Upstox पर जाके अपना डीमेट अकाउंट खुलवा सकते हैं। डिस्क्रिप्शन कमेंट बॉक्स में लिंक है, तो उसमें आप refer and earn करके भी पैसे कमा सकते हैं। तो आज ही अपना जाके Upstox पर अपना डीमेट अकाउंट खुलवा लीजिए। अब यहां पर हम बात करते हैं कि सेंसेक्स और निफ्टी क्या होते हैं। सेंसेक्स और निफ्टी की अगर हम बात करें तो ये इंडेक्स है। ये इंडेक्स है, इसका मतलब क्या है भाई? Stock Market के अंदर 5000 कंपनीज है। हमारे पास इंडिया में दो एक्सचेंज है, एक है बीएसई और दूसरा है एनएसई, बॉम्बे स्टॉक एक्सचेंज और नेशनल स्टॉक एक्सचेंज। तो नेशनल स्टॉक एक्सचेंज की टॉप 50 कंपनी से मिलकर बनता है निफ्टी 50, और बॉम्बे स्टॉक एक्सचेंज की टॉप 30 कंपनी से मिलकर बनता है सेंसेक्स। तो अगर हम ये देखते हैं कि मार्केट में सेंसेक्स ऊपर जा रहा है तो हमें पता लग जाता है कि मार्केट, Stock Market आज ऊपर गई है। और अगर निफ्टी मान लीजिए गिरता है तो हमें पता लग जाता है मार्केट गिर रही है। अब यहां पर मैं आपको एक चीज बता देता हूं कि Stock Market में 5000 से ज्यादा कंपनीज हैं और दोनों ही एक्सचेंजेस पे लिस्टेड है। आपको कमेंट्स में बताना है, थोड़ी रिसर्च कीजिए, मुझे पता लगेगा आप काफी इंटरेस्टेड रहते हैं, कुछ भी नया सीखते हैं तो, कि बॉम्बे स्टॉक एक्सचेंज पे ज्यादा कंपनीज लिस्टेड है या नेशनल स्टॉक एक्सचेंज पे ज्यादा कंपनीज लिस्टेड है। अब यहां पे मैंने आपको इंडेक्स का मतलब समझा दिया, तो इंडेक्स का मतलब हो गया सेंसेक्स और निफ्टी, और सेंसेक्स के अंदर बीएसई की, बॉम्बे स्टॉक एक्सचेंज की टॉप 30 कंपनीज, और एनएसई पर निफ्टी आ जाता है। निफ्टी मतलब नेशनल स्टॉक एक्सचेंज की टॉप 50 कंपनीज। तो इंडेक्स को देखकर हमें पता लग रहा है कि मार्केट ऊपर जा रही है, नीचे जा रही है, और ये भी पता लग रहा है कि इसके अंदर टॉप 30 और टॉप 50 कंपनीज आ रही हैं। अब यहां पर बात करते हैं कि इन्हें खरीद कैसे कर सकते हैं। पहली बात तो आप इंडेक्स को नहीं खरीद सकते डायरेक्टली, आपके पास दो रास्ते हैं। एक रास्ता होता है म्यूचुअल फंड। म्यूचुअल फंड क्या होता है कि ये अलग-अलग कंपनी से मिलकर बनता है। आप अपना पैसा एक एएमसी को देते हैं, एसेट मैनेजमेंट कंपनीज को देते हैं, और एसेट मैनेजमेंट कंपनी के पास certified and qualified fund managers होते हैं, तो वो आपके बिहाफ पर इन्वेस्टमेंट करते हैं। इक्विटी में अगर वो करेंगे तो उसे हम बोल सकते हैं इक्विटी म्यूचुअल फंड। उसी के अंदर आ जाता है आपका index mutual fund. Index mutual fund के अंदर जो आपका पैसा लगता है, ये एएमसी बिना कुछ सोचे समझे पैसा लगा देती है आपका सेंसेक्स में या फिर निफ्टी में। आपने जिस भी इंडेक्स के हिसाब से म्यूचुअल फंड खरीदा होगा, अगर आपने निफ्टी का खरीदा है, निफ्टी 50 इंडेक्स फंड खरीदा है, तो आपका पैसा निफ्टी 50 के हिसाब से लग जाएगा। तो निफ्टी 50 की टॉप 50 कंपनीज में आपका पैसा लग जाएगा। अच्छी बात क्या होती है कि इंडेक्स के अंदर हर छह महीने के अंदर कंपनीज बदल भी सकती हैं। तो यहाँ पे हर छह महीने के बाद एक मॉनिटरिंग होती है। जो कंपनीज अच्छा परफॉर्म करेंगी, जिनकी मार्केट कैप ऊपर होगी, जो अच्छी कंपनीज हैं सिर्फ वही निफ्टी में टिकेंगी, वही सेंसेक्स में टिकेंगी। तो हर छह महीने के अंदर एक रिकंसाइलेशन होता है। अब ये भी आपको समझ आ गया कि जो कंपनीज बेस्ट होंगी सिर्फ वही इसमें टिकेंगी, तो क्यों ना हम अपना बेस्ट कंपनीज में पैसा लगा दें। तो एक ऑप्शन तो हमारे पास म्यूचुअल फंड का था, दूसरा ऑप्शन होता है ETF का। तो आज अभी हम ETF समझने वाले हैं, जिससे आपको पता लगेगा कि आप इंडिया की टॉप कंपनीज में पैसा लगा सकते हैं और बहुत छोटे अमाउंट से, और ये किस तरीके से काम करता है मैं आपको बताता हूँ। ETF का मतलब होता है एक्सचेंज ट्रेडेड फंड्स। सो जो फंड्स एक्सचेंज पे ट्रेड होते हैं उन्हें एक्सचेंज ट्रेडेड फंड्स बोलते हैं, मतलब ETF बोलते हैं। ETF के अंदर इसका मतलब क्या है, आपको सोना खरीदना है, ठीक है जी। आप देखते हैं कि अगर आपको सोना खरीदना है तो पचास हजार भाव चल रहा है सोने का। अब आपको क्या करना पड़ेगा, आपको पचास हजार रुपए के हिसाब से आपको दस ग्राम मिलेगा, एक ग्राम खरीदेंगे तो पांच हजार का मिलेगा। बट आपको क्या ये पता है कि आप गोल्ड का ETF खरीद सकते हैं। सो ETF कई चीजों का हो सकता है। ETF आपका सेंसेक्स का हो सकता है, ETF आपका निफ्टी का हो सकता है, ETF आपके बहुत कैटेगरी के हो सकते हैं। एग्जाम्पल बैंक्स का हो सकता है, अगर आपको प्राइवेट बैंक्स में पैसा लगाना है सो प्राइवेट बैंक्स का एक ETF हो सकता है। ETF क्या हो गया कि बहुत सारी कंपनीज आपको एक ही फंड खरीदने में मिल रही है, जैसे कि म्यूचुअल फंड में मिल रही थी। बट यहाँ पे फर्क क्या है कि आप यहाँ पर ETF को एक्सचेंज पर खरीद सकते हैं। मतलब जैसे कि आप एक शेयर खरीदते हैं वैसे ही आप ETF खरीदते हैं। अभी तक आपको हो सकता है कुछ ना समझ आ रहा हो तो मैं आपको दिखा देता हूँ। अब आपको मैं अपने फ़ोन पर लेकर जाता हूँ, यहाँ पे मैं स्क्रीन रिकॉर्डिंग ऑन कर देता हूँ, जिससे आपको बहुत क्लैरिटी से समझ आएगा कि आप किस तरीके से ETF में पैसा लगा सकते हैं। सो यहाँ पे हम Upstox पर आ जाते हैं। अब आप जैसे ही Upstox पर जाएंगे आपको यहाँ पे सर्च करना है। अब हम ETF की बात कर रहे हैं, अगर आप सिर्फ ETF सर्च कर लेंगे तो आपके पास बहुत सारे ETF आ जाएंगे और आप कंफ्यूज रहेंगे कि ये ETF क्या है। अब एग्जाम्पल आप ही के सवाल पर रहते हैं जी मुझे तो निफ्टी में invest करना है। सो आप निफ्टी यहाँ पर लिख देंगे और जैसे आप निफ्टी पे लिखते हैं हम Nifty Bees लिख देते हैं। अब ये बीस क्या होता है मैं आपको बताता हूँ। बीस का मतलब होता है बेंचमार्क एक्सचेंज ट्रेडेड स्कीम्स। इसका मतलब क्या होता है, बेंचमार्क क्या हो गया, बेंचमार्क आपका इंडेक्स हो गया। निफ्टी और सेंसेक्स ये बेंचमार्क है, मतलब जो 50 टॉप कंपनीज हैं उन्हें हम देख रहे हैं तो ये हमारा एक बेंचमार्क है। अगर हम कहते हैं हमारे स्टॉक ने बेंचमार्क से अच्छा परफॉर्म किया तो हम किसे देख रहे हैं, हम या तो निफ्टी या सेंसेक्स को देख रहे हैं। तो बेंचमार्क है ये दोनों, अगर इनसे अच्छा परफॉर्म कर जाता है, मान लेते हैं निफ्टी बढ़ा है एक साल में पंद्रह परसेंट और हमने किसी स्टॉक में इन्वेस्टमेंट करी वो पड़, आ, वो बढ़ा दस परसेंट, तो हम क्या बोलेंगे कि उसने बेंचमार्क को आउट परफॉर्म नहीं किया। और अगर ये 18% बढ़ जाता है हमारा स्टॉक, हमने किसी स्टॉक में इन्वेस्टमेंट करी और वो 18% बढ़ जाता है, तो हम क्या बोलेंगे, उसने बेंचमार्क को आउट परफॉर्म कर दिया। तो यहां पे Nifty Bees एक तरीके का ETF ही होता है। अब यहां पर ये क्योंकि बेंचमार्क है, बेंचमार्क एक्सचेंज ट्रेडेड स्कीम है, तो यहां पर आप देखते हो यार ये तो चल रहा है वन नाइनटी वन रुपीज का, अगर मैं इसे बाय करता हूं तो इसका मतलब क्या हुआ? आप यहां पर एक चीज देखिएगा, आप म्यूचुअल फंड के अंदर लिमिट ऑर्डर नहीं लगा सकते, बट आप ETF के अंदर लिमिट ऑर्डर लगा सकते हो। अभी तो Stock Market अभी बंद है क्योंकि ऑलमोस्ट साढ़े छह बजे के आसपास हम वीडियो रिकॉर्ड कर रहे हैं, तो आप जब मार्केट खुलेगी आप डेफिनेटली इसे एक्सचेंज से खरीद सकते हैं। सो, अभी एग्जांपल वन नाइनटी वन रुपीज़ के आसपास दिखा रहा है। सो, जब भी Stock Market खुलेगी जो भी रेट होगा वन नाइनटी के आसपास ही रहेगा। तो आप चाहें तो आप कहते हैं जी मैं वन एट्टी नाइन में खरीदना चाहता हूं, तो वन एट्टी नाइन का एक लिमिट ऑर्डर लगाकर भी छोड़ सकते हैं और वो आपको मिल जाएगा। यहाँ पर जीटीटी ऑर्डर्स भी आ गए हैं Upstox के अंदर। सो जीटीटी का मतलब होता है गुड टिल ट्रिगर्ड, तो जब तक वो आपका रेट जो आपने डिसाइड किया वो नहीं आता तब तक आपका ऑर्डर ओपन पड़ा रहेगा। आप मान लीजिए आप कहते हैं जी मैं तो वन एट्टी फाइव में खरीदूंगा, तो जब वन एट्टी फाइव का रेट आएगा तभी आपका ऑर्डर एग्जीक्यूट होगा। और अगर आप बेचना भी चाहते हैं सिमिलरली आप जीटीटी ऑर्डर लगा सकते हैं Upstox पे, बहुत ईजी है। अब यहां पर हम बात कर रहे थे कि अगर हमने Nifty Bees में इन्वेस्टमेंट करा तो इसका मतलब क्या होगा। इसका मतलब है one ninety one rupees, one ninety one rupees में आपने एक ETF तो खरीद लिया, बट इसका मतलब समझो, इसका मतलब यह है कि आपने अगर निफ्टी का ETF खरीदा है तो आपके एक सौ नब्बे रुपए जो भी आपने इन्वेस्टमेंट करी ये इंडिया की टॉप पचास कंपनीज में लग चुके हैं। अब अगर आपको निफ्टी की सारी कंपनीज में इन्वेस्टमेंट करना है, आप देखोगे हर कंपनी का शेयर प्राइस अलग-अलग है, तो आपको बहुत पैसे लगाने पड़ जाएंगे। आप शेयर का प्राइस देखते हो भाई हजारों रुपए में शेयर का प्राइस है, तो आपको हर शेयर खरीदना है, तो उससे बेटर क्या है कि आप डायरेक्टली ETF खरीद लो। ETF आपको पड़ रहा है एक सौ नब्बे रुपए के आसपास का जो भी आपको दिख रहा है। सो फायदा यहां पर क्या है कि आपकी जो इन्वेस्टमेंट है ऑटोमेटिकली डाइवर्स हो गई। तो अगर share market ऊपर जाती है तो आपका ETF ऊपर जाएगा, share market नीचे जाती है तो आपका ETF नीचे जाएगा। यहां पे एक स्टॉक में invest करने का रिस्क नहीं रहेगा, क्योंकि आपको पता है ETF के अंदर जो आपने पैसा लगाया है ये जीरो नहीं हो सकता। जीरो इन द सेंस कि ऐसा नहीं होगा कि बहुत ज्यादा टूट जाएगा। सो जो निफ्टी है एक परसेंट दो परसेंट की वॉलेटिलिटी के हिसाब से मूव करता है, बट shares जो है वो अगर आपने डिपेंड करता है कि किस टाइप के शेयर में पैसा लगाया है। मान लीजिए आपने एक मिड कैप शेयर में पैसा लगाया तो पाँच से दस परसेंट भी एक दिन में वॉलेटिलिटी दिखा सकता है। तो आपकी एक लाख की इन्वेस्टमेंट ज़्यादा भी हो सकती है, वो नब्बे हज़ार भी रह सकती है। यहाँ पे निफ्टी के अंदर आपकी इन्वेस्टमेंट कंपैरेटिवली सेफ रहती है। और अगर आप ETF के थ्रू पैसा लगा रहे हो, सो ETF के थ्रू पैसा लगाना आपको समझ आ गया, ETF आपने अपनी इन्वेस्टमेंट को डाइवर्सिफाई कर दिया। एक यहाँ पर एक और इंपॉर्टेंट चीज है कि ETF में जब आप पैसा लगा रहे हो तो आप यहाँ पे मैंने एग्जांपल लिया था Nifty Bees का, अगर आपको सेंसेक्स के हिसाब से पैसा लगाना है तो आप क्या करोगे, मान लीजिए एसबीआई सेंसेक्स लिख देता हूं मैं यहाँ पे।
सो, यहाँ पर एसबीआई का जो सेंसेक्स का ETF है वो मुझे दिख गया। अब आपको दिख रहा है यार ETF तो है सिक्स ट्वेंटी थ्री रुपीज का, यहाँ पे आपको सिक्स ट्वेंटी थ्री रुपीज का एक ETF दिख रहा है, बट आपको दिखता है यार जो सेंसेक्स है उसका भाव तो मुझे साठ हजार के आसपास दिख रहा है। तो आपको जो भाव दिख रहा है सेंसेक्स का साठ हजार है, ETF का छह सौ क्यों है? लगभग क्या करती है कंपनीज, जो आपका ETF का रेट होता है और जो सेंसेक्स का रेट होता है, ETF से सौ गुना ज्यादा, ETF से लगभग सौ गुना ज्यादा रेट होता है आपका जो आपके इंडेक्स का होता है। तो यहाँ पे हमने एसबीआई की बात करी थी, मैं स्क्रीन रिकॉर्डिंग ऑन कर देता हूँ, आई होप मिस ना हुआ हो ज्यादा कुछ। तो मैं आपको दिखाता हूँ कि हमने क्या किया था। हमने सिंपली यहाँ पे एसबीआई सेंसेक्स सर्च किया, हमारे पास एसबीआई सेंसेक्स का ETF आ गया। अब हम चाहें तो इसके अंदर भी अपनी इन्वेस्टमेंट कर सकते हैं, यू कैन बाय, एंड अगर आपने कल को खरीद लिया तो आप इसे बेच भी सकते हैं। यहाँ पे आप डिलीवरी ले सकते हैं और आप चाहें तो लिमिट ऑर्डर भी प्लेस कर सकते हैं जिस प्राइस पर आप लेना चाहते हैं। अब यहाँ पर एक और चीज़ मुझे आपको दिखानी है जो कि बहुत ही ज़्यादा इंटरेस्टिंग है। अगर मान लीजिए मुझे इंडियन एक्सचेंज में पैसा, इंडियन इंडेक्स में पैसा नहीं लगाना, मतलब मुझे सेंसेक्स और निफ्टी में पैसा नहीं लगाना, मुझे तो यूएस के हिसाब से पैसा लगाना है। मैं चाहता हूँ यूएस stocks में मेरा पैसा लग जाए, तो मुझे पता है यूएस का एक हमारे पास इंडेक्स है जो है नैस्डैक। अब अगर मुझे नैस्डैक के हिसाब से पैसा लगाना है तो यहाँ पे नैस्डैक हंड्रेड है जो कि मोतीलाल ओसवाल का ETF है, तो मैं चाहूँ तो इसमें भी पैसा लगा सकता हूँ। एक सौ तेरह रुपए के आसपास का रेट अभी दिख रहा है, तो अगर एक सौ तेरह रुपए का रेट दिख रहा है और मैंने एक सौ तेरह रुपए के हिसाब से ETF लिया, तो इसका मतलब क्या है कि मेरा जो पैसा है वो यूएस की नैस्डैक के अंदर जो टॉप हंड्रेड कंपनीज आती हैं उसमें लग जाएगा। अब अगर कल को, जैसे आपको पता ही है कि अगर आप यहाँ पर देखेंगे, मैं आपको दिखाता हूँ, अब मैं आपको यहाँ पर दिखाता हूँ कि चलो आपको दिख तो रहा है एक सौ तेरह रुपये का प्राइस है, आपको दिख रहा है कि भैया प्राइस बढ़ भी रहा है पिछले कुछ टाइम से। इंपॉर्टेंट क्या है कि अगर यूएस की कंपनीज अच्छा परफॉर्म करेंगी, नैस्डैक बढ़िया परफॉर्म करेगा, तो आपका जो ये एक सौ तेरह रुपये का प्राइस है कल को दो सौ भी हो सकता है। एंड आप अगर यूएस कंपनीज में पैसा लगा रहे हैं तो इसमें एक और आपको एडवांटेज मिलता है, मैंने आपको पहले भी ये डिस्कस किया हुआ है कि अगर आप यूएस कंपनीज में पैसा लगाते हैं तो अगर कल को यूएसडी डॉलर बढ़ता है इंडियन करेंसी के हिसाब से, तो आपको ETF पे डबल फायदा होगा। सो, आज आपका एक कंसेप्ट क्लियर हो गया होगा कि आप ETF के थ्रू किसी भी इंडेक्स में पैसा लगा सकते हैं, जैसे कि सेंसेक्स और निफ्टी। इनफैक्ट इंटरनेशनल इंडेक्स मैंने आपको नैस्डैक का एग्जांपल दिया, उसमें भी पैसा लगा सकते हैं। और जो Nifty Bees है ये सन दो हज़ार दो में शुरू हुआ था। सो, आपको ये भी समझ आ रहा है कि जो ये ETF है ये आप बहुत आसानी से एक्सचेंज के थ्रू ट्रेड कर सकते हैं, खरीद सकते हैं, बेच सकते हैं। बट ETF के अंदर एक इश्यू होता है जो एक लिमिटेशन है, मैं आपको बता देता हूँ। अगर आप कोई, क्योंकि ETF बहुत सारे हैं, अगर आप कोई ऐसे ETF में पैसा लगाते हैं जिसमें वॉल्यूम कम है, अब Nifty Bees में अच्छा वॉल्यूम है, कभी भी बेचो कभी भी खरीदो चलेगा।
बट अगर आप किसी ऐसे ETF में पैसा लगाते हैं जब वॉल्यूम कम है तो कुछ इशू हो सकता है। इशू इन द सेंस कि अगर आप जिस टाइम पे बेचना चाहें कोई खरीदने वाला ना हो तो वहां पे उस टाइम पे हो सकता है आपका ऑर्डर एग्जीक्यूट ना हो। सो ETF आप वो देखिएगा जिसमें वॉल्यूम हो। मैंने आपको Nifty Bees का एग्जांपल दे दिया, नैस्डैक वाले का एग्जांपल दे दिया, नैस्डैक 100 के हिसाब से ETF है मोतीलाल ओसवाल का। तो इस तरीके से आप आ, बहुत आसानी से Upstox पर जाके ETF पर इन्वेस्टमेंट चाहें तो कर सकते हैं। तो अभी हमने एक एग्जाम्पल क्या लिया था कि जो Nifty Bees है, जो आपने देखा अप्रॉक्सीमेटली 190 रुपीस के आसपास था, सो एक सौ नब्बे रुपए की इन्वेस्टमेंट से आपने इंडिया की टॉप 50 कंपनीज में इन्वेस्टमेंट कर दी और अगर कल को ये कंपनीज ग्रो करती हैं तो आपका ETF ग्रो कर जाएगा। सो आपको पूरा पैसा लगाने की जरूरत नहीं है। अगर आपको दिखता है कि भैया जो निफ्टी अठारह हज़ार के आसपास चल रहा है तो अठारह हज़ार लगाने की जरूरत नहीं है। एक सौ नब्बे रुपए इंटू आपको कितने ETF के अंदर आपको shares चाहिए। अगर आप कहते हो ETF के अंदर जी मैं दस shares लेता हूं तो आपकी जो इन्वेस्टमेंट होगी वो तकरीबन उन्नीस सौ रुपए की हो जाएगी। सो, इसी तरीके से आप उन्नीस सौ की करना चाहते हैं, उन्नीस हज़ार की करना चाहते हैं, एक सौ नब्बे की करना चाहते हैं, दैट्स योर चॉइस. सो आप जितने ETF में इन्वेस्टमेंट करना चाहते हैं आप कर सकते हैं। सो, आज की वीडियो से आपको एक कंसेप्ट क्लियर हो गया होगा कि आप किस तरीके से ETF के थ्रू इन्वेस्टमेंट कर सकते हैं इंडेक्स के अंदर। और यहाँ पे आप गोल्ड के अंदर आप देख सकते हो ETF, मैं आपको दिखा देता हूँ, ये भी रह जाएगा। सो, दिखाने में काफ़ी अच्छा रहता है क्योंकि आपको समझ जो आएगी ना वो लॉन्ग टर्म के लिए आपको चीज़ें याद रहेंगी। सो, यहाँ पे मैं बैक करके दिखाता हूँ। मान लीजिए मैं ETF में इंटरेस्टेड हूँ गोल्ड के। सो, अगर मैं गोल्ड ETF में invest करता हूँ, फॉर एग्जाम्पल हम इस पे आ जाते हैं। सो, ये जो गोल्ड का ETF है सिर्फ फोर्टी फाइव रुपीज़ का है। ये किस पे डिपेंड करेगा? गोल्ड का प्राइस ऊपर जाएगा तो ETF ऊपर जाएगा, गोल्ड का प्राइस नीचे जाएगा तो ETF नीचे जाएगा। आप ETF कब कब ले सकते हैं? अब मैं आपको एक और चीज़ दिखाता हूँ। आपको ये पता होगा कि जब भी मान लीजिए कोई वॉर लाइक सिचुएशन होती है तो गोल्ड का प्राइस ऊपर जाता है। अगर आप गोल्ड ETF में इन्वेस्टमेंट करते हैं, सो अगर कोई ऐसी सिचुएशन होती है जिसमें वॉर लाइक सिचुएशन है, सो आपको गोल्ड ETF बढ़ता हुआ दिखेगा। एंड इनफैक्ट जब Stock Market क्रैश कर रही होती है तब भी गोल्ड का रेट बढ़ जाता है। सो आप गोल्ड ETF में इस तरीके से पैसा लगा सकते हैं। अब मैं आपको एक और एग्जांपल दे रहा था कि अगर आप मान लीजिए बैंक निफ्टी के हिसाब से इन्वेस्टमेंट करना चाहते हैं, क्या उसका भी ETF ले सकते हैं? The answer is yes. अब ये क्या हुआ, बेंचमार्क हो गया। जो बैंक निफ्टी है वो बैंक्स का बेंचमार्क हो गया। तो यहां पे आप क्या सर्च करेंगे, आप Bank Bees को सर्च करेंगे। आपने जब Bank Bees सर्च किया, यहां पे आपको एक ETF दिखता है जो कि है Bank Bees। एंड Bank Bees का आपको रेट दिख रहा है 379 का है। तो 379 की इन्वेस्टमेंट से आपकी इन्वेस्टमेंट जो है वो डाइवर्सिफाई हो गई। वो किसके हिसाब से हो गई? वो बैंक निफ्टी के हिसाब से हो गई। अगर बैंक निफ्टी ऊपर जाएगा तो आपका ये ETF भी ऊपर जाएगा, एंड बैंक निफ्टी गिरेगा तो ये भी गिरेगा। सो, यहाँ पे अगर आप अपनी इन्वेस्टमेंट डाइवर्सिफाई करना चाहते हैं तो मैंने आपको ये भी बता दिया। सो आई होप आज की वीडियो से आपको बहुत क्लैरिटी मिली होगी एंड आपको ये भी पता लग गया कि आप इंडेक्स के हिसाब से कैसे इन्वेस्टमेंट कर सकते हैं। सो क्लैरिटी मिली, वेरी गुड। इस क्लैरिटी को सिर्फ अपने पास तक नहीं रखना, इसे शेयर भी करना है। So share this video right now with your friends so that they will also get to know about ETFs.
वो किस तरीके से इन्वेस्टमेंट्स कर सकते हैं एंड सिर्फ जैसे मैंने बोला एक सौ नब्बे रुपए के हिसाब से, 379 के हिसाब से वो अपनी इन्वेस्टमेंट को डाइवर्सिफाई कर सकते हैं। सो फाइनली अगर आपको ETF के थ्रू इन्वेस्टमेंट करनी है तो आपको एक डीमेट अकाउंट चाहिए। डिस्क्रिप्शन और कमेंट बॉक्स में Upstox का लिंक है। सो आज ही जाके अपना फ्री में अकाउंट खुलवा लीजिए and I will see you in the next video. Facebook में वीडियो देखने फॉलो कीजिए, YouTube पर देखने सब्सक्राइब कीजिए, बेल आइकन पर क्लिक कीजिए एंड अपना प्यार देने के लिए लाइक कर दीजिए। See you in the next video, till that time you go self made.